नमस्कार आज हमारा टॉपिक है वनो का महत्व वनो की हमारे जीवन में क्या उप्योगिता है वन हमारे लिए क्यों आवश्यक है आज हम इस पर चर्चा करेंगे आईए जानती है वनो का महत्व वन मानो जीवन का आधार है प्राकर्टिक रूप से स्वता ही उगने वाले पेर पौधों तथा घास के सखन आवरण को हम वन कहते हैं अत्यदिक उप्योगी होने के कारण इन्हें हरा सोना भी कहा जाता है संकसार के सभी भागों में एक जैसी वनस्पती नहीं पाई जाती है क्योंकि किसी भी स्थान की वनस्पती पर वहां की जलवायू ताप, वर्षा, मिट्टी, आदिभोगोली तत्तों का प्रभाव पढ़ता है इसलिए कहीं पर उचे व्रक्ष और कहीं घास की मैदान और अत्यदिक उश्र तथा अत्यदिक शीर जलवाय प्रदेश वनस्पती विहीन रह जाते हैं वनों के महतों को हम इन से मिलने वाले लाभूं द्वारा भली प्रकार से समझ सकते हैं वनों से कई प्रकार के लाभ होते हैं जिने हम प्रत्यच और आप्रत्यच लाभ कहते हैं प्रत्यच लाभों में हमें जैसे लकडी को हम इधन के लिए इमार्तों के लिए उद्योग धन्धों तथा करशी अंत्रों के निर्माण में उप्योग करते हैं माचिस, कागज, रबर, लाग, आदे उद्योगों के लिए कच्चा माल वनों से प्राप्त होता है पश्वों के लिए हराचारा, औशधिया, सुगंदे, तेल, लगु तथा कुटिर उद्योगों जैसे शहद, रेशम, मोम, कथा, बेद, आदे उद्योगों वनों पर आधारित हैं ये सभी हमें प्रत्यच प्राप्त होते हैं जंगली जारवनों का शिकार करके इनकी खालें, हड्डियां, तथा सींग, विदेश्यों को निर्यात किया जाता है वनों से प्राकर्तिक सौंदर में व्रधी होती है ये परेटकों के लिए भी आकर्षन का केंद्र बनते हैं और इनसे राश्ट्री आयमें व्रधी होती है अब आगे हम ये जानते हैं कि वन आपरत्यच रूप से हमारी सहायता किस प्रकार से करते हैं वन वर्षा करने में सहायक होते हैं, उपजाव मिटी का च्छन रोकते हैं, वन बार रोकने में सहायक होते हैं, घने वन तीव रहावाओं को आने से भी रोकते हैं, वन कार्बन डाय आकसाइट को आकसीजन में बदल कर वाईव प्रदुशन को रोगती है और पर्यावरण संतुलन को बनाए रखती है मिट्टी में वनस्पती का अंश मिल जाने से उसकी उगजाव शक्ती बढ़ जाती है इसी लिए वनों की निकटवर्ती भूमी उगजाव होती है परन्तु आज के आधोनिक समय में जन संख्या व्रत्ती के साथ जंगलों का विनाश बढ़ गया है लोग नहीं समझते हैं कि व्रक्षी हमारा जीवन है इनसे ही हमें आकसी जन प्राप्त होती है और जंगलों के ही कारण बारिश होती है हमारी बहुत सी आवशक्ताएं इनहीं से पूरी होती है शुष्क मौसम में आपस में रगण खाते रहने से तथा मानों की असावधानी से भी वनों में आग लग जाती है इस्थान अंत्रित क्रशी के कारण इधन तथा अध्योगिक कारणों के लिए इन्त्री करण के विकास के कारण भी वनों का विनाश हुआ है संयुक्तराश संकी रिपोर्ट के अनुसार प्रतिवर्ष धर्ती पर एक प्रतिशत जंगल की कटाई की जा रही है जो पिछले दशक से 50 प्रतिशत जादा है। रूस, इंडोनेशिया, अफ्रीका, चीन, भारत इसमें सकसे आगे हैं। जंगलों की कटाई के कारण, जीव जन्तुओं की कई प्रजातियां विलुप्थो रही हैं। एक रिसर्च के नुसार, हिमाले छेत्र में भूछरण की दर 7 मिलिमीटर तक पहुँच गई है। जिसके कारण, नदियों में औसाद अधिक इकठा हो जाता है, जो बार आने का का बनता है। वनों की कटाई के कारण, बार, सूखा, भूछरण, ग्लोबल वार्मिंग, मरुस्थनों का विस्तार, जल संसाधनों में कमी, ओजोन पत का छरण, जैसी आपदाओं का भै बना रहता है। वनों को नश्ट होने से बचाने के लिए वन संद्रक्षन की आवशकता है। क्योंकि वन किसी भी राष्ट की अमूल निधी होते हैं, जो मानों की तीनों आपशकताओं भोजन वस्त और मकान की पूर्दी करते हैं, इनसे प्रतिवक्ति आये तथा राष्ट्री आये में व्रद्धी होती है। जिस दिन वन नहीं होंगे, धर्ती बंजर हो और मानों जाति का भी अन्त हो जाएगा। विश्व के सभी देशों में वन सनरक्षन जाग रुकता है तू वन उत्स्व मनाया जाता है। जैसे जापान में ग्रीन वीक, इसराइल में न्यू येर्स डे अफ ट्री, भारत में वन महत्सो, युएसे, फिलिपीन्स, कमबोड आर्बर डे, परन्तु वनों का सनरक्षन वर्ष में एक बार ब्रक्षर ओपर सब्ता मनाने से नहीं हो सकता। इसके लिए समस्त मानों जाति को जागरुक होना पड़ेगा। वनों को सनरक्षित करने का विश्व भर्मी दबाव बनाया जा रहा है। अंतर राष्टी इस्त लाख हैट्यर वनों का विनास हो रहा है। जिसका दुष प्रभाव बार भुष्खलन भोकम पादि प्राकर्तिक आपदाओं के रूप में देखा जाता है। इन समस्याओं के लिए 5 जून 1972 को इस टाक होम में पहला विश्व पर्यावरान सम्मेलन आयोजित किया गया। इ एक सो तीरा देशों ने भाग लिया। तो ये उत्तरदाय तो केवल देश की सरकारों का नहीं है। ब्रक्षों को हमें व्यक्तिकत रूप से भी लगाना चाहिए। अपनी आसपास अपने पढ़ोस घरांगन जहां कहीं भी हो सके ब्रक्ष को लगाना चाहिए। और इसकी ये जन जन को जागरू करना चाहिए। क्योंकि वन मानो जीवन ही नहीं, अपितु जीव जनतुओं के लिए भी महत्पून है। वनों को सुरच्छित रखना हम सभी का करतब है।